लोकसभा चुनाव के बाद झारखंड में आगामी विधानसभा की हलचल शुरू हो गई है और इन दिनों गृह मंत्री अमित शाह द्वारा दिया गया एक बयान भी खूब चर्चा का विषय बना हुआ है। इस बयान के तहत गृह मंत्री ने कहा था, झारखंड में यूनिफॉर्म सिविल कोड लागू किया जाएगा, लेकिन इस कानून से आदिवासी समाज को अलग रखा जाएगा और इस कानून से आदिवासियों को कोई नुकसान नहीं पहुंचेगा। भले भाजपा के लिए यह पॉलिटिकल स्टंट हो सकता है, लेकिन दबे जुबान ही सही आदिवासी समाज और मुस्लिम समाज फिर से इस कानून को लेकर एक्टिव हो गए हैं और UCC के खिलाफ अपनी नाराजगी व्यक्त करना भी शुरू कर दिए हैं। बताते चले, साल 2019 में दूसरी बार एनडीए की सरकार बनते ही UCC यानी यूनिफॉर्म सिविल कोड चर्चा में आया था। तब पूरे भारत के आदिवासी और मुस्लिम समुदायों द्वारा इस कानून का पुरजोर विरोध किया गया था। इधर अमित शाह द्वारा दिए गए इस बयान ने एक बार फिर झारखंड में UCC की राजनीति को गर्म कर दिया है। तो आइए समझते हैं आखिर क्यों UCC कानून का आदिवासी और मुस्लिम समाज हमेशा से विरोध करता आ रहा है और इसके लागू होने से क्या नुकसान पहुंचने वाला है। लेकिन इससे पहले जो दर्शक हमारे चैनल पर नए हैं और पहली बार हमारी इस वीडियो को देख रहे हैं तो उनसे अपील है कि हमारे चैनल Loktantra19 और द ग्राम सभा को फेसबुक पर फॉलो और यूट्यूब पर सब्सक्राइब जरूर करें। तो चलिए शुरू करते हैं। जोहार, मैं सीमा कच्छप और आप देख रहे हैं Loktantra19। केंद्रीय विधि आयोग ने समान नागरिक संहिता यानी यूनिफॉर्म सिविल कोड पर लोगों से रायशुमारी करनी शुरू कर दी है। माना जा रहा है कि नवनिर्मित मोदी सरकार आने वाले एक दो सालों के अंदर इस कानून को पूरे देश में लागू कर देगी। अभी हाल में ही उत्तराखंड सरकार द्वारा UCC कानून को पूर्ण रूप से लागू कर दिया गया है और इस लाइन में यूपी, बिहार, महाराष्ट्र, गुजरात जैसे भाजपा शासित राज्य भी खड़े हैं, जहां जल्द ही इस कानून को लागू किया जा सकता है। ऐसे में आशंका जताई जा रही है कि बहुत ही जल्द अन्य राज्यों में भी इसे लागू किया जा सकता है। इधर झारखंड के संदर्भ में देखें तो आगामी विधानसभा चुनाव में भारतीय जनता पार्टी यानी bjp इसे राज्य में बड़ा राजनीतिक दांव के रूप में ले सकती है। चुनाव में इसका कितना लाभ मिल सकता है यह तो वक्त ही बताएगा, लेकिन कानून के जानकारों का कहना है कि यूनिफॉर्म सिविल कोड जैसे गंभीर मुद्दे पर कानून बनाने के लिए एक लंबी प्रक्रिया से गुजरना होगा। इसके लिए फिलहाल समय नहीं बचा है। ऐसे में समान नागरिकता कानून लागू होने की संभावना राज्य में नहीं दिख रही है। वहीं इस संबंध में यदि सरकार चाहे तो वह अध्यादेश के जरिए समान नागरिक संहिता लाने का विकल्प अपना सकती है। बाद में इसके उपबंधों पर विस्तृत विचार विमर्श करते हुए कानून लाया जा सकता है, क्योंकि केंद्र सरकार इसके पहले भी कई मुद्दों पर अध्यादेश के जरिए कानून ला चुकी है। हाँ, वैसे आपको जानकारी के लिए बता दें, caa यानी नागरिकता संशोधन कानून और nrc यानी नेशनल रजिस्टर फॉर सिटीजन्स जैसे मुद्दों पर भी इसी तरह का विरोध हुआ था। ऐसे में बड़ा प्रश्न यह भी है, क्या सरकार यह कानून लाकर आदिवासियों और मुसलमानों की नाराजगी का खतरा उठाएगी? कहा जा रहा है कि इससे उन लोगों पर ज्यादा असर होगा जो अपनी धार्मिक मान्यता के अनुसार चार विवाह कर सकते हैं। 1955 में एक कानून के जरिए बहुविवाह को अवैध करार कर दिया गया था, लेकिन अपनी धार्मिक मान्यताओं के अनुसार मुसलमानों को इसमें छूट दे दी गई थी। कई जनजातीय समूह में भी बहुपत्नी और बहुपति प्रथा शामिल है, इसलिए समान नागरिक संहिता लागू होने से कहीं ना कहीं आदिवासी समुदाय की इस मान्यता को चोट पहुंच सकती है और लिहाजा इस कानून के प्रति उनके बीच विरोध तेज हो सकता है। इतने विरोध के बावजूद भाजपा को यह समझना चाहिए कि पिछले 10-12 सालों के अंदर पार्टी में आदिवासी वोटरों की संख्या बढ़ी है, क्योंकि अगर हम बात करें तो 2014 के लोकसभा चुनाव में 27 सीटों और 2019 के 31 सीटों पर सफलता मिली थी। दूसरी सीटों पर भी अगर हम बात करें तो आदिवासी मतदाताओं ने भाजपा की जीत सुनिश्चित करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। अब जबकि इसी साल हुए आदिवासी मतदाताओं की बहुलता वाले राज्य यानी कि छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, राजस्थान और तेलंगाना में विधानसभा चुनाव में भाजपा को अच्छी खासी बढ़त मिली है। ऐसे में एक बार फिर UCC मुद्दा का उठाना राज्य में भाजपा को महंगा पड़ सकता है। ऐसे में आगामी झारखंड विधानसभा चुनाव काफी दिलचस्प होने वाला है, क्योंकि एक ओर जहां bjp UCC कानून लागू करने पर अड़ी है, तो वहीं दूसरी ओर राज्य के अधिकतर आदिवासी समुदाय इस कानून के विरोध में खड़े हैं। ऐसे में bjp आदिवासी समुदाय को कैसे समझा पाएगी, यह पार्टी के लिए चुनौतीपूर्ण हो सकता है, क्योंकि जब तक आदिवासी को UCC कानून के बारे में नहीं समझाएंगे तब तक आदिवासी आपका साथ नहीं देंगे। और इसका जीता जागता उदाहरण बीते लोकसभा चुनाव में हम देख चुके हैं, जहां पर सभी पांच के पांच आदिवासी रिजर्व सीट bjp हार गई है। ऐसे में आशंका जताई जा रही है कि कहीं फिर से राजनीति ना हो। इसको लेकर अमित शाह दबे जुबान ही सही UCC से आदिवासियों को अलग करने की बात कर रहे हैं। अब जब अमित शाह ने फिर से इस कानून को छेड़ दिया है तो यह झारखंड में राजनीति का विषय बन गया है और आगे देखना दिलचस्प होगा कि आगे चलकर इस पर किस तरह की राजनीति होती है। बाकी आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं। फिलहाल इस बारे में आप सबका क्या कहना है हमें कमेंट बॉक्स के माध्यम से ज़रूर बताएं। साथ ही साथ वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर जरूर करें। साथ ही साथ हमारे चैनल loktantra19 को सब्सक्राइब जरूर करें। जोहार।